नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है यूट्यूब परिवार में। आज मैं आपको दुधारू पशुओं के लिए चूने से कैल्शियम तैयार करने की विधि बताएँगे। दुधारू पशुओं के शारीरिक विकास के लिए तथा ब्याते हुए जानवरों में होने वाली दूध की कमी दूर करने के लिए कैल्शियम की काफ़ी ज़रूरत होती है। मार्केट में काफ़ी कैल्शियम प्रोडक्ट उपलब्ध है, लेकिन उनकी कीमत और उपलब्धता हर जगह नहीं होती है। आज घरेलू पद्धति से कैल्शियम तैयार करने की विधि, कैल्शियम तैयार करने के लिए लगने वाली सामग्री, मिट्टी का घड़ा या प्लास्टिक का बाकेट, चूना पत्थर, lime stone, मिट्टी का मटका अपने घर में ही उपलब्ध होता है या प्लास्टिक का बाकेट, चूना पत्थर lime stone मार्केट में मिलता है। तीन किलो चूना पत्थर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लो और एक मिट्टी के घड़े या प्लास्टिक के बाकेट में डाल दो। घड़े में या बाकेट में 20 लीटर स्वच्छ पानी डालें और द्रवन को अच्छे से मिलाएँ। तैयार द्रवन रात भर छोड़ दें। 24 घंटे तक कैल्शियम जानवरों को देने का तरीका। या क्या है द्रवन जो है तैयार द्रवन 24 से 30 घंटे में पूर्णतः बन जाती है या कैल्शियम का जितना जो चूने के अंदर जो lime stone के अंदर कैल्शियम होता है, पूरा कैल्शियम पानी में मिल घुलकर ऊपर आ जाती है। तथा तैयार द्रवन से ऊपरी सतह का तरल सही मायने में 100% शुद्ध कैल्शियम होता है। ऊपरी सतह का 160 ml तरल निकालकर बड़े दुधारू पशु को उसके पीने के पानी में मिलाकर पिलाना चाहिए। रोज़ आप जितना तरल कैल्शियम इस्तेमाल करें, उतना ही पानी उस मटके या बाकेट में डाल दें। 20 दिनों में 20 दिनों के बाद मटके में से सब चूना और पानी निकाल कर फेंकें और नए से चूने से और पानी मटके में डालकर नया कैल्शियम तैयार करें। ये कैल्शियम हम हमारे जा, हमारे पशुओं को रोज़ाना भी दे सकते हैं। रोज़ देने से जानवरों में कैल्शियम की कमी के चलते होने वाले बीमारियाँ से या दूध की कमी से छुटकारा मिल सकता है। ये कैल्शियम हम गाय, भैंस, भेड़, बकरी, कुत्ते, बिल्ली, घोड़े, मुर्गियाँ को भी दे सकते हैं। पाँच के जी चूना लेकर सात लीटर पानी डालकर तीन घंटे के लिए छोड़ देना चाहिए। तीन घंटे के बाद बीस लीटर पानी डाल देना चाहिए। चौबीस घंटे के लिए इसमें पड़े रहने देना चाहिए।
अगर सुबह चूने में पानी डाला है तो शाम को लकड़ी को लेकर मतलब चेक करना चाहिए। चूने अच्छे से नीचे अगर जम गया है और पानी ऊपर क्लीन साफ जो द्रवित है उसे ही चूना कैल्शियम के रूप में हम प्राप्त करते हैं और जानवरों को खिलाते हैं।
नमस्कार दोस्तों, वैष्णवी ऑर्गेनिक डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज मैं कैटल फ़ीड।
दो दिन दो दिन शाम को फिर हिला देना चाहिए। तीन दिन शाम को फिर तीसरे दिन भी हिला दें और जैसे ही चौथी सुबह होती है तो बिना हिलाए निकाल लें। चूने के 2इन्च ऊपर वाला सारा पानी गैलन में निकाल ले। यह जो द्रवित या द्रवन है यही चूना कैल्शियम है। 100 एम एल से 150 एम एल पानी पशु को पानी में मिलाकर रोजाना दें। Thank you, धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में।
Vaishnavi organic dairy watching video like and share करें।